कॉंग्रेस से 49 विधानसवा सीटों पर अबजर्वर लगा दिये हैं 49 विधानसवा सीटों पर अबजर्वर लगा दिये हैं सादुल शहर सीट पर सुखवन सिंग बरार अबजर्वर नियुक्त किये गए हैं श्री गंगा नगर सीट पर राजवन सिंग को और अब्जर्वर नियुक्त हुई हैं, करणफू सीट पर गुर्पाल सिंग अब्जर्वर नियुक्त हुई हैं, संगरिया सीट पर राज कमल प्रीत पाल, बीकानेर वेस्ट सीट पर महेलु सिंग नेगी, रतनगर सीट पर अलक बड़ाजना है ना सिर्फ टिकट वित्रन से पहले की परिस्थितियों को बलकि जब टिकट tua बटवारा होता है टिकट जब संबंदित किसी उस विधान सभास सीट में प्रत्याशी को मिलता है कॉंग्रेस का तो मिलता है तो फिर कौन बागी हैं कौन विद्डू कर रहे हैं औ अब्जर्वर का काम भी बहएद महत्यपूर्ण इस मायने में कॉंग्रिस की तरफ से उन्चाफ सीटों पर यह अब्जर्वर नियुक किये गए तो बहादरा सीट पर महेंसिंग नेगी बिकाने वेस्ट सीट पर महेंसिंग नेगी रतनगर सीट पर लकापाल खेजरी सीट पर हंजला उसमानी खंडिला सीट मतललाल सवाई मादों पर याकूब सिरिदिकी, लाड़पोरा सीट पर राजपाल बेश, रामगन मंडी सीट पर शांदी प्रसाद भर्ट, मंडलगर सीट पर नीरत्यागी, चाहूँ सीट पर निकिता चतुरवेदी, फुलेरा सीट पर मीनुवर मामबर सीट पर कमलेश जो कि अब्जरवर के तोर पर निकिती की गई है, और अब चुनाव के ऐलान से पहले और टिकट के बटवारे से पहले ये अब्जरवर की निकिती करना भी अपने आप में एक तरह से कहें कि इन लोगों को जिम्मेदारी का एहसास कराना, कि आप भी हमारे लिए महत्तपू हैं बले ही हम टिकेट किसी और को दे रहे हैं आपकी जिसको भी टिकेट दे रहे हैं आपको सको चुनाव 활 लिए से लडाना है, हालकि इसका मकसद उस लिए जास सकता लेकिन ये जरूरी है कि टिकेट बटवारा जब हो तो उससे पहले की परिस्थ्तियों से लेकर बाद की परिस्तितियों तक जब तक वोट नहीं डल जाता इन अब्जर्वर की भूमी का महत्पूर लेने वादी है